जै शिमाता जी लगा कुछ तंत है हमारे वीतर शिमाता जी के हिसाफ से बन रहे हैं बन रहे हैं कुछ नजर आता है मैं अपने बारे के क्या सोचते हूं इससे इंपॉर्टेंट ने की शिमाता जी में लिए क्या सोचती है जोड़ दिया मैंने इसा नहीं है शिमाता जी हमारे बारे में क्या सोचती है हैं उन्होंने अपने वचनों में जाहिल कर दिया हजारों बार महत्पूर्ड यह है कि हम अपने वारे में क्या सोचते हैं या क्या मानते हैं या क्या जीते यह बहुत इंपॉर्टन्ट है है अभी बहुत देखा कमिया बहुत अपने अंदर लिपता देखी तिखा कि हां यहां पे अभी हमने उन चीजों को मैंने नहीं डे डे टो डे लाइव में चीज़े की हैं मुझे और उदरना होगा बहुत माइन्यूट चीज़े हैं अटाच्मेंट नहीं हैं सर्फिस लेवल पे चीज़े हैं इसका मतलब है कि और दीप जाना है और जूदना है और समय बिताना होगा अपने चाथ इन चीजों के लिए बिताना तो पड़ेगा जदी आगे बढ़ना है तो ये प्राचीन रास्तों की तरह हमारे जीवन, हमारे संसार का कल्यान करने वाला रास्ता नहीं है हमारी केवल, हमारी जीवात्मा का कल्यान करने वाला रास्ता है संसार का कल्यान करने वाला नहीं पहले के जितने अवतार आए या सद्गुरों के अवतार आए संत आए उन्होंने इस इत्वी तक पहुँचने से पहले हमको तयार करने के लिए हमारा सांसारिक कल्यान किया समझना होगा इस बात को जैसे छोटा सा बच्चा होता है न होमवर्क करने बैठता है उसका दिल नहीं करता तो टीचर या मावा उसको टॉफी चॉकलेट दिला देते हैं जिससे उत्साहित होकर वो अपना काम करना लग जाए और एक समय बाद वो जिम्मेदार हो जाता है फिर उसे टॉफी चॉकलेट के आश्क्ता नहीं होती हमारा जो माईड सेट है या कहें हमारी जो मानसिक कंडिशनिंग है वो कंडिशनिंग ये है हम परमात्मा से जुडेंगे तो हमारा संसारिक कल्यान हो जाएगा हमारा घर बढ़िया हो जाएगा हमारे घर में पैसा आ जाएगा, परिवार बढ़िया रहेगा, तबियत ठीक रहेगी, बच्चे खुश रहेंगे, ये हमारा माइंड सेट है, पर ये माइंड सेट था पुराने काल का, इस काल में तो संसारिक कल्यान की सोचना भी पाप है, अपनी महनत से संसारिक कल्यान करने की सोचें, ओके है, लेकिन हम परमात्मा से चाहें कि हमारा संसारिक कल्यान कर दे, तो ये बिलकुल पाप की श्रणी में आता है, हाला कि श्रिमाता जी ने उत्साहित करने के लिए बहुत सारी बाते कहीं है, तुमारा ये हो जाएगा, तुमारा वो हो जाएगा, तुमारे घर में सवाल लूँगी, सब कुछ कर लूँगी, वो समालती भी है, पर हमको टेक इट गरांटिड नहीं लेना चाहिए, क्योंकि हमारा ये जो काल है, केवल और केवल चेतना के उत्थान के लिए है, और जब तक चेतना का उत्थान नहीं होगा, तो हमारी जीवात्मा का भी कल्यान नहीं होगा, तो हमारी जीवात्मा जीवी तवस्था में भी कल्पेगी, और शरेड की मिर्त्यू के बाद फिर भटकेगी, निश्चित तोर से, कोई नहीं बदल सकता इस सक्त्य को, यदि च ये इतना को उन्नत नहीं किया तो ये सत्य बदलेगा नहीं लास सद्गुरू थे साइनात उनके जीवन का विवरण कहीं भी हम देखते हैं पढ़ते हैं सुनते हैं या सीरियल में देखते हैं तो लोगों के कर्ष दूर करते रहते थे वो कोई तडप रहा है उसका कर्ष दू लेकिन ये कर्ष दूर करने के फीछे कहीं ना कहीं एक उदेश से रहा कि एक समय बाद यही जीवात्मा एक नए शरीर के अंदर होगी और तब इसको मा के द्वारा जागरती मिलेगी और तब यहे चेतना अपनी जीवात्मा के कल्याण के ही कारे करेगी ना की संसारिक कल्याण के लिए परमात्मा से प्राथना करेगी या उम्मीद करेगी ये मेरा एक अंदरूनी समझ है इस काल के बारे में आत्म साक्षात्कार प्राप्त होने का मतलब ही केवल और केवल जीवात्मा का कल्याण है ना की संसारिक कल्याण 99.9% सहज अनुयाई शिमाता जी से सहज योग से संसारिक कल्यान की काम ना करते है या हिडिन डिजायर रखते है जो बिलकुल ही भर्म की स्थिती में पहुचा देगी हम सबको सभी लोग अनेको यंतरों के माध्यम से सहज में आएं हैं जादे तर लोग और अनफॉर्चुनेटली उन सभी माध्यमों ने अकसर ये कहा है कि तुमारा संसारिक कल्यान होगा, तुमारा स्वास्ते अच्छा हो जाएगा, तुमारे को किसी चीज की कमी नहीं रहेगी क्योंकि श्रिमाता जी ने कहा था इसमें कोई शक नहीं श्रिमाता जी ने कहा है लेकिन कितने बरस पहले कहा है ये भी याद रफना चाहिए जब प्रारम्भ हुआ था सहज्योग का तब श्रिमाता जी ने सारी बाते कहीं यानि कि तब वो हमको टौफी चौकलेट का लालस देकर साधना में उतारने का प्रयास कर रही थी उन्होंने गूड से गूड बात बता दी उन्होंने श्री कलकी की बात बता दी अपने गमन की बात बता दी और फाइनली साकार रूप में उनका कारेकाल समाप्त हुआ तो कहीं न कहीं उनके हिर्दे में शायद ये भाव रहा होगा कि अभी मैं 30-40 साल 1970 से लेकर 10-20 साल तक उन्होंने सारी बाते बताई उत्सा वढ़ाया जिम्मेदारी ली सहजियों की और शायद कहीं उन्होंने जिम्मेदारी लेते वे ये विचार किया होगा कि कुछ काल बाद ये सारे जो सहजी है ये ज्यानी हो जाएंगे और अपने पाओं पर खड़ा होना प्रारम कर देंगे अध्यात्मिक रूप से और तब ये मेरे से संसारिक कल्यान के लिए प्राठना नहीं करेंगे क्योंकि जागरत हो जाएंगे जान जाएंगे कि हमें ये मांगना ही नहीं है हमें स्वास्थे नहीं मांगना हमें धन नहीं मांगना हमें अपने परिवार का कल्यान नहीं मांगना हमको मांगना है हमारी जीवात्मा का कल्यान और इस मांग के साथ, इस प्रात्ना के साथ समय लगाना है अपने यंत्र पर, अपनी चेतना पर इसके उन्नत होने के लिए तो आज वो ही काल है और इस काल में अपने अंदर जहाकना होगा अपने अंदर उतर कर देखना होगा कि आखिर हम चाहते क्या हैं ध्यान से सेज्योक से, श्रिमा से क्या चाहते हैं हम स्वयम से या अपने आपको निर्थक भ्रमित तो नहीं कर रहे भ्रम में तो नहीं हमारा जीवन कठनाईयों से निकल कर शांत वे संतलित हो गया तो क्या हमारे अंदर इस जीवन को भोगने की इच्छा तो बल्वती नहीं हो गई यदि ऐसा है तो बहुत घातक है अलार्मिंग सिच्यूइशन है यदि हम अपने जीवन को भोगने के लिए इच्छा रखते हैं या चिंतन करते हैं और इसके वीपरीत यदि हम मा के यंत्र बनके उस यंत्र के तौर पर निरंतर कारेशील हैं निरंतर कारेशील हैं तब ही जाकर हमारी जीवात्माओं का कल्याण होगा के बात अपने अंदर हम सब को बिठा देनी चाहिए अभी किसी ने मेरे से फेस्बुक पे कहा मेरी एक पोस्ट पे कि भई हम देखते हैं सही बहुत परिशानी में है बहुत तकलीफ में हैं वो इतनी तकलीफ में है कि ध्यान में इस्थित कैसे हो कैसे इस उच्च वस्था को पाएं हमने केवल उनको इतना ही कहा कि यह जीवन यह जो वर्तमान काल है हम सब जावरचे इतना होगा अपनी समस्याओं से को दूर करने के लिए ध्यान में उतरने से कोई लाव नहीं अपनी परिशानियों पीड़ाओं से भी कोई सरोकार नहीं हमें सरोकार है तो केवल अपनी जेतना के विकास का अपनी जीवात्मा के कल्यान का और अपने यंद्र के माध्यम से संसार के लिए कारे करने का हमारा सरोकार है हमारे जीवन में हजारों परिशानी क्यों ना आ जाएं हमारा शरीर क्रश काए क्यों ना हो जाएं तब भी कोई सरोकार नहीं क्योंकि ये शरीर कुछ काल का है और संसार शरीर के साथ का है दोनों ही टेंप्रेरी हैं तो जो पर्मानेंट है वो है हमारी चेतना की उन्नती जो पर्मानेंट है सनातन है वो है हमारी जीवात्मा तो हमको हर हाल में अपनी जीवात्मा के कल्यान के लिए अपना कीमती समय लगाना ही होगा कोई विकनप नहीं है अंतिम निर्ने की घड़ी आ गई है निर्थक अपने आपको श्रीमा की प्रार्थनाओं में अपने संसारिक जीवन के कल्यान के लिए उल्जाने से कोई लाब नहीं होगा वियर्थ हो जाएगा जीवन समय वरबाद हो जाएगा संसारिक कल्यान के लिए जो हम बाहे रूप से प्रियास कर सकते हैं वो करते रहें वो हमारा कर्तव्य है लेकिन भीतर में हम निरंतर उत्थान की ओर अग्रसर होते रहें और एक बात बिलकुल अप्छुन सकते है वीपरिताएं विशमताएं कटनाईयां परेशानियां आफते आध्यात्मिक उत्थान के लिए सोने पर सोहागा का कार्य करते हैं यदि हम सही माइने में जागरूख है ये वो अवसर हैं जो तीवरिता के साथ हमारे उत्थान की गती को बढ़ा देते हैं तो इन अफसरों का निरंतर लाब उठाते रहना चाहिए इस चक्कर में बिलकुल भी नहीं पढ़ना चाहिए कि हम संसारिक कल्यान के लिए लगे रहें इससे कह, उससे कह, इससे बंधन लगवा, उससे बंधन लगवा इससे गुहार लगा, उससे याचना कर सब व्यर्थ है, यूजलेस, कुछ नई करना है छोड़ देना है, छोड़ देना चाहिए सर्वोत्तम है, समय वर्वात करने से अच्छा है समय है ही नहीं, इन सब बातों के लिए हाँ, जो उपलब्ध है, उसको भरपूर जी लो जो उपलब्ध नहीं है, उसके लिए मारा मारी मत करो अपने जीवन में ना संसारिक को ये ऐसी इच्छा रखो, ना उस संसारिक इच्छा पूर्ती के लिए इतना लालाईत रहो, कि अपना समय भी बरबात करें तो उससे क्या हासिल होने वाला है तो हमारा तो केवल यही कहना है, कि केवल और केवल इस काल में अपनी चेतना को उन्नत करते चलें जीवात्मा के कल्यान की चिंतन करें हाँ, जीवन मस्ती से काटें, विशमताओं में भी मस्ती होती है, यदि समझे तो मस्ती एक नजरिया है, परिस्थिती नहीं है परिस्थितियां कोई सी भी हो कठें से कठें परिस्थितियों में भी आनन्द उठाया जा सकता है इसमें कोई बिलकुल शक्षुभा है ही नहीं तो बस इसके लिए तो मुझे यही कहना है बाकि आप सब बताईए जब आपने बोला था ना कि आप अपना बैक्ग्राउंड में हम देख रहे हैं कहां पेडित हुए, उदास हुए, लिपत हुए तो तब चीज़े देख रही थी मैं कि हाँ यहां पर यह चीज़े हुए उसके बाद इसके बाद आपस लेवल पर नही होता है अपने बाद पर चल रहा है, हलकी कॉनरसेशन ली और जब आपने का ना क्या आपके घीतर में निरंता श्रिमाताजी चल रही है जीवात्मा की आपका अटेंशन है पर्मात्मा के आपका अटेंशन है जब आप ध्यानस नहीं दीए आप मुझे लगा कि हाँ वाली अवस्ता भी मेने नहीं प्रागी है वैसा नहीं होता हर वक तेरे साथ तो वहां मुझे लगा कि हाँ ये मेरे अंदर ये ठीक करना है जिसे हमें मुझे कोई चीज़ बाहर की तौर पे बेट नहीं कर रहे हैं कि हमने अपने जीवन में हमने एक्षेप्ट कर लिया और हम बेटर ही है जो भी है और अभी ये वाली चीज़ कभी है ये चीज़ को ठीक करना होगा शॉट टाइम है नहीं किये तो बस मुश्किले खड़ी ही है जैसे की एक पेशेंट होता है ना पेशेंट होता है और वो स्वेंग को ठीक नहीं कर पा रहा है तो क्या करता है अपने आपको डॉक्टर के हवाले कर देता है और निशेंट तो यादा है अब देख लेगा डॉक्टर मेरा जो करना है कर देगा सरंडर कर देता है वो अपने आपको जैसे अभी पिछले दौर गया तो बहुत से लोगों ने ऐसी इस्तिती पैदा कर दी अपने अंदर कि या सरंडर कर दिया हमने अपने लिए ज़्यादा परिशान नहीं होंगे डॉक्टर जो करेगा वो कर देगा चाहिए हमें मार दे चाहिए जीवित रखे अब उसकी मर्जी तो समझो कि एक परकार से अपने संसारिक जीवन को पूर्ण तया सरंडर कर देना चाहिए परमेश्वरी जैसे चाहिए रखो लेकिन अपनी साधना को और अपने चित को अपनी चेटना को लगातार नती के मार्ग में अग्रुसर रखे क्योंकि कही न कहीं बारं बार मेरे हिर्दे में ये आता रहता है कि समय बहुत कम है और उन्नती का मार्ग हमें लगातार चुनना चाहिए और उसी की प्रार्ट मिक्ता होनी चाहिए वरना कुछ भी काम नहीं आएगा पता नहीं क्या हो जाए प्राकरतिक आपदाए और घटनाए पता नहीं क्या-क्या घटित हो रहा है लगातार बहुत तेजी के साथ में याद करो दो साल पहले की बात है शायद ऑस्टेलिया के जंगलों में बहुत बुरी तरह आग लगी फिफ्टी मिलियन एनिमल्स बर्न हो गए राक में बदल गए तो तभी एक एहसास हुआ था मैंने शायद बताया भी होगा कि अब ये घटनागरम की शुरुवात हो गई है प्रकरती का प्रकोप प्रकोप का प्रारंब हो गया है अब ये रुकेगा नहीं वही हुआ उसके बात से लगातार इस्प्रकार की घटनाएं चाये वो प्राकरतिक हो चाये मानविय शडियंत के तहत हो लगातार चल रही है और होश लेने का मौका भी नहीं मिल रहा है किसी को जो लोग इस प्रकार की घटनाओं से बज़े हुए हैं वो ये ना समझें कि उनके साथ घटना नहीं होगी या उनके छेतर में प्राकरतिक आपदा नहीं आएगी आ सकती है कुछ भी हो सकता है किन्तु हमें अपने आत्मिक उत्थान की ओ निरंतर अगरसर होते रहना होगा उसे नहीं छोड़ना है चाय कुछ भी हो जाए अच्छे से जीवन जी सकते हैं लेकिन प्रायर्टी वाइस टॉप प्रायर्टी चेतना का विकास सेकिंड प्रायर्टी अपने संसारिक जीवन का विकास और थर्ड प्रायाटी इस जीवन से जितना आनन्द मिल सके उसको ग्रहन कर ले बाकी की कोई आवश्चता रही नहीं जाती मेरा तो ये मानना है अटलिस्ट जैसा हमेशा कहता हूँ कि जो मिले उसे प्रसाद मानो जो ना मिले उसे आशिरवाद मानो तसमस्या कदम चलिए और बताईए आप लोग जसलीन फिनिश हो गया? जी और अन्य कोई वारता लाप करना चाहें, अपना कुछ शेयर करना चाहें एक एक एक्स्पीरिएंस शेयर करना चाहें थे, बिल्कुल पहले ना इन्स्टूमें थ्यान नहीं रहता था, मतलब पूरा टाइमें से, इधर भी इचना मेरा तीन चालबर बाहर आना जाना हुआ तो उस स्वारा जैसे मैं बार आपने हिड्या में देख लिए हूँ, ऐसे जए जए मैं को हैखी ना तो मुझे लग रहा है ये तो इकन दॉ графाई है छो पहले युक्वा यो कै नमेरे तो तो इसे नहीं जा देख्लिए तो ये चाहिजी रहे लग ये टोelim विक रावी सहे ही है। अ रह जफी हो। ज्छी करे क्यों कर दो जए आप हुसरी अपरो Pastor चैंज स कार ऌरड kisses नहीं है। मैंनों कुछह सुपना दरक है। पर को ज़ी पर एक और भावार, तो मुझे बढ़ी है। एक लिए। मैं रुग हो। दो करना होगा और पिन पॉंट फोकस सक्थारी नहीं होगा वरना बहुत चीट पटाइड होगा कि समय निकाल दिया और नद नहीं होपाए समझ लीजे पूरा विश्व एक संकट में हैं आज की तारिक में खाली करोना का मेटाजीन ही है और भी बहुत सारे संकट हैं जो दीरे-दीरे सामने आ रहे हैं और आते जा रहे हैं लगातार अगर मैं इसे यह कहूं कि यह विपदा काल है तो कोई अतिश्योक्ति नहीं होगी हाँ क्या किया रहती जुसलीन जैसे बाहर अगर हम चीजे देखते हैं तो मतलब मन इतना जादा गराब हो रहे है हर चीज चीजेब क्यों से कि आपॉल से एकते हों गार्णिसनलंगे पार्याब मारें हैं एंसे आप लेहांज साथ ए्याख्यों का बाव़कारनिंगे हो बाखी के सथी रहे हाँ निचेर्स की अराग कर रहें रहों है जुगों के साथ होरा है आफ़ मिए अगर मेरे जैसे इंसान इसको किस तरीके से लेता जानते हो कि जितनी तेजी से डिटुरिशन हो रहा है उतनी ही तेजी से भीतर की अंदर चलना शुरू कर देना चाहिए इस तरीके से लेता हूँ मैं यानि कि डिटुरिशन की स्पीड हमें ये बताना चाहती है कि हमें उससे ज़्यादा स्पीड से अंदर की और जाना होगा वो स्पीड ये बता रही है हमें समझना होगा उस सारे घटना क्रमों की स्पीड को अब वो चीजे पूरी करने का समय नहीं है कि हमने बड़ा सोचा था हम ऐसा करेंगे, वैसा करेंगे है इनी टाइम इदर जाना ही नहीं आप इदर की तरफ कि संसारिक इस तरफ पे हमने क्या सोचा था, क्या करना चाते थे, अब हम वो वाली इच्छा पूरी करेंगे, वो नहीं है समय हो जाए तो ठीक ना हो जाए तो भी ठीक उसकी तरफ समय बरवाद नहीं करना कोई भी किसी को भी हाँ on the way वो चीज पूरी हो जाती है it's okay लेकिन अगर रास्ते से हट कर हम जा रहे हैं तो मामला गंभीर है फिर हमेरा हानी होगी नुकसान उठाना पड़ेगा और वो नुकसान ऐसा होगा जो रिकवर कभी नहीं हो सकता इर रिकवरेविल कभी नुकसान पूरा नहीं होगा वो जैसे है कि किसी को तलब लगी कि रस्मलाई खानी है और कोई दिल्ली की तरफ जा रहा है उसको तलब लगी रस्मलाई खानी है एक तो यह है उसने हिर्दे में भाव रखा कि ठीक है दिल्ली की रास्ते में कोई हलवाई मिलेगा तो रस्मलाई खा लूँगा और एक ये पागल बना चड़ा कि वही रास्ते में सफर रोक कर अब वो रुणगी की तरफ चला गया दिल्ली का रास्ता चोड़ा मिठाई लेने के लिए उसके वीपरी दिशा में चला गया तो ये बहुत हानी कारक है क्योंकि समय बरबाद हो गया या तरफा मंजिल और देर से आएगी और क्या पता समय निकल जाए तो मंजिल पे पहुँची ना पाए यानि कि मिठाई खाने के लिए दिल्ली का रास्ता त्यागना नहीं है और अगर भगवान ने मिठाई खिलवानी होंगी तो दिल्ली वाले रास्ते पे चलते विठाई खिलवा देंगे तो इस चीज से परहेज करना है कि पता लगा यात्रा छोड़कर हम चल दिये कहीं और तो वह आमला कड़वर जाएगा एक मिनिट होड़ करना आज तो सारी बैटरी जो है आदा आदा घंटे में डाउन होनी है तो बात पर ले पड़ी मेरी मेरी बात पर ले पड़ी कि दिल्ली के रास्ते में चलते वे जो मिल जाए तो बढ़िया यात्रा छोड़कर विप्री दिशा में नहीं आना है सब को ये समझना होगा सब को अपने अंदर उतारना होगा मेरा निवेदन है आगरे है आप सबसे ऐसा ना करें कभी भी क्योंकि समय की बहुत शार्टेज है मुझे पता है सब लोग के सामने ऐसी अच्छी चीजे भी आ रही हैं आजकल जिसकी उम्मीद नहीं थी वो भी हो गया आश्चरे भी होता है ये कैसे हुआ लेकिन इस बात का जरूर ध्यान लखें इस चेतावनी का जरूर ध्यान लखें कि यात्रा छोड़ कर नहीं जाना है हमें किसी इच्छा की पूर्ती के लिए या कोई चीज को प्राप्त करने के लिए संसारे का वो घातक हो जाएगा क्योंकि आप दिल्ली से विपरीद रास्ते पे चलेंगे जितनी दूर उससे दूर चले गए दिल्ली के रास्ते से वापसी में उससे दूगन टाइम लगेगा डबल टाइम वेस्ट हुआ एक जाने में टाइम वेस्ट हुआ और एक वापस पलटने में टाइम वेस्ट हुआ और तीसरा टाइम जितना समय इस जाने और वापस आने में लगाया है उससे जादस समय में आप दिल्ली के और नज़दीक पहुँच जाते तीन प्रकार के समय का लॉस हुआ है ये समझना होगा हमारे बहुत से सहजी संसारिक चीजे जो प्राप्त होती है उनको मां का आशिराद मान के खुश हो जाते हैं खुश होना ही चाहिए और मानना भी चाहिए कि मां का आशिराद है किन्तू उस आशिरवाद को प्राप्त करने के चक्कर में अपनी यात्रा को बंद ना करें या यात्रा से वीप्री दिशा की और ना चल पड़ें ये चीज बहुत आवशक है समझनी तो ये कहना चाहते थे हैं अचानक खिरदे में ये चीजे कुछ दिनों से चल रही है पिछले 10-15 दिनों से कि भाई समय वरवाद मत करो किसी भी स्तरगा उन चीजों के लिए जो टेंपरेरी हैं उनके लिए इतना समय नहीं खराब करना चाहिए समय से ज्यादा है चित यानि कि संसारिक चीजों में अटैश ना हो जाए चित हमारा ये चीज जाननी है बस अपने आप सको समझना होगा इस चीज के लिए और कोई जसलीन के अतिरिक्त अगर कोई नहीं है तो फिर समाप्ट कर देंगे प्राची अब बोल दो क्या हुआ प्राची को जैश्माता जी जैश्माता जी जैश्माता जी अच्का अच्का अज तो पूरे जिहान मेरे सात्रा मैं ममी को बोली की ममी को कैसे भी देख लेना को ध्यान करने जेता है जोडी मेरी वस्थिती पता नहीं कब राएगी कि मैं आत्मा से जूड़के करो मुझे दिस्टा हुँ और फाइनलिया जो स्टार्टिंग से मिले सात्रा और मुझे वस्थिती भी मिल गे आत्मा से जूड़के हाली उसको इतनी सारी जग मैं ले गए जो भी उसका कार्य काम करना था मुझे वो सब कर्ते-कर्ते भी जूड़के रही तो मुझे लगा आज में जूड़के तो अब मैं उस चीज़ से आज बार आगे। अच्छा लगगा। मैं थोड़ा रूप गई। अच्छा लगए। मुझे अच्छा लगा कि मुझे कुछ बाते करने तो मैं नहीं कर सकती। कि वो हला करें तो ऐसे भी डिस्टरबिन्स आजी। तो उस चीज़ के लिए मैं थोड़ा रूप गई। बट मुझे अच्छा लगा कि मुझे डिस्टरबिन्स के भी नहीं हुए आज। और समय वाला तो मुझे हमेशा लगता है कि मुझे अपचीज जली जली चाहिए। जाने, और जाने, मतलब पाना है और वह मातम्य यांत्र को सामाण भी आसिल करते हैं वह अटो भीजाती है हम अपने आप पर मतलब कोयी आहा है को पढ़ा ऱते हैं कि मतलब वह चीЗह सक वहा है कि हम यांत्र हैं, हम क encounter है फिर उससे बाहर आते हैं, अरे क्या सोच के लिए तो वैसे देखाई तुम्हारी आवाज बंद हो गई? हाँ, यह अहला करने आगया ना फिर से तो फिर अब मतलब अब फिर से वो तिवरता यह सब चीजे आपने कही तो वो और बढ़ गए और अपनी मुझे ही है वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है यह तो अब देखो तुमने एक रास्ता पाया ना मालो बच्चा बहुत तंग कर रहा है अब तंग करते करते भी कैसे जुड़ी रहूं आत्मा से अपनी चेटना से कैसे जुड़ी रहूं ध्यान में कैसे जुड़ी रहूं तो यही तो तो यही तो चीज़े हैं जो हमें अभ्यास से अपने आपको व्यवस्तित कराती हैं हर स्थिती में रहना सिकाती है हर स्थिती में ध्यानस रहना सिकाती है यही तो वो चीज़े हैं यही अभ्यास तो सबसे सुन्दर है कि दुनिया भर की चीज़ों को करना भी है लेकिन हमारी अंद्रूनी यात्रा रुपनी भी नहीं चाहिए किसी भी कीमत पे क्योंकि वो top priority पे होनी शाहिए top priority जैसे इंजन देखा है train का इंजन आगे होता है जनर्मली और डबे इतने सारे खींच के जाज़े होता है वो इंजन सारे डबो को खींच लेता है तो समझ लो ये मार्ग प्रार्थमिक ता के तौर पर इंजन जैसा है जब ये चलेगा तो सारा जीवन रूपी डब्बे अपने आप ही चलते रहेंगे अगर ये रुप गया तो वाकी डिब्बे भी रुप जाएंगे इसे ऐसे समझना चाहिए अज्ञान तावश लोग क्या करते हैं? वो सोचते हैं डब्बे अपने आप चल जाएंगे असंभाव अध्यात्मिक जीवन रूपी इंजन ही तो हमारे संसारिक डिब्बो को खीचता है तो टौप प्रियर्टी यही होनी चाहिए कि यह इंजन चलता रहे ताकि हमारा बाकी का जीवन भी इस इंजन के सारे चलता रहे यह वास्ताम में इंजन है इसलिए मैं इसे अप प्रियर्टी की केटेजरी में डाला है तो प्राची समझ में आया? आज तुमने प्रेक्टिकल किया है अज तो तुमने प्रैक्टिकली किया है यहाँ प्रैक्टिकली इस चीज से घुजर गुजर गिना तो बड़ी शांति इन रही है कि यह से अपोजित नहीं इसे अपोजित नहीं मतलब शर्कंस्रांस जोगी है जो डिस्टरब करते हैं उस अवस्था में भी वो आत्मा से जुड़ाओं कि अनुद्य फेली हो रही थी तो वो गहनता और ज्यान भी चल रहा है तो आज लगा कि हां मतलब इस तरीके से तो यह चीज तभी छुटेगी नहीं मतलब अभी तक तो ऐसी ही लग रहा है क्योंकि एक तो यह सामुईता का इल छेतर भी है तो हो सकता है वो इन्टेंसिटी अभी हाई है यह जैसा भी अब आगे है कि इसी चीज को हम मतलब यह अंदर कैसे सागे रख सकता है तो वो चीज हमें मतलब वो एक चीज ताधनी आई इस पर्टिकुलर जो आवस्था को तो यह ही इसके लिए एक उदारन और दूँगा आपने सुना होगा प्राशीन काल में लोग अपने कारे निप्टा के संसारिक वान परस्त हो जाते थे वान परस्त यानि कि वन में चले आते थे और फिर परवु के ध्यान साधना में अपना बाकी का समय बिताते थे लेकिन ये जो काल है इस काल में हमें वान परस्त नहीं होना है बल्कि गरस्त के अंदर ही वान परस्त वाली अनुभूती उत्पन करनी है यानि की घरस्त में ही सन्यस्त इस्तती को उत्पन करना है त्यागना कुछ भी नहीं है लेकिन आंत्रिक इस्तती को सन्यस्त इस्तर पे उन्नत करना है या वानप्रस इस्तती को उत्पन करना है भीतर में तो सारी चीज़े एक साथ चलेंगी हम ही लोग शायद पिछले जीवनों में साधना के लिए पाड़ों की गुफाओं में या जंगलों में जाकर तपस्या करने गए होंगे लेकिन जो अंतिम पड़ाव है ध्यान यात्रा का वो है ग्रस्त तो इस बार ग्रस्त में आए तो ग्रस्त में आने के बाद हमें ये कल्पना नहीं करनी कि हमें एकदम हमसे शांत वातावनन मिल जाए हम ध्यान अस्त हो जाए बल्कि हमें ये अभ्यास बनाना है कि वातावनन कैसा भी हो हमारा ध्यान निरंतर बना रहे ये वाला अभ्यास हमें बनाना होगा और इसी से कल्यार होगा पलायन करने से कुछ लाव नहीं होने वाला तो ये चीज सब को डेवलप करनी है और मैं समस्ता हूं बहुत से लोगों ने डेवलप कर भी लिए तबी हर प्रकार की चीजों में भी यात्रा जानी है बहुत अच्छी बात है प्राची बहुत अच्छी बात है प्राची वेरी गूट हां जी और कोई अभी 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 24 लोग है बाकी लोग कुछ कहना नहीं चाहते हैं क्या पिछले कुछ दिनों से तो तीन चार लोग ही बाते करते हैं अभी 24 लोग में जी जी बाते हैं जी बाता जी बाता जी बाता जी बाता जी बताये प्राच अब पताया भी था, मेरा घ्यानने इंटराब कापिता भी पोचिने की मानी भी हो जाओगा अगा पतानी तहां तहां तो आज जो जानवा अब समझने आया है कि ये सब कोचित हमें ये माने केहन का पाने के इंडिक है ये साथ पे मतलब इस लास सेशन में शर्या को भूआता चैशा है उसमें इतनी चाहता शानती और इतना थानत आ रहा है मतलब जैसे तालीबान का हुआ तो चितना भी चला जया जया तो इस तो वर्त भी कर रहा है ये साथ शीवाद से भी कर रहा है तो जो जो सिस्तन है ना भी जैश्वती वो भी उसमें वर्त चलबा है लेकिन अपने आपने आपने शाथ शीवाद से देखा भाए और ऐसे लग रहा है जैसे उकर से बैड़के पढ घड़े शांदी से जैसे खर्मातमा की कोड़ में अमा की कोड़ मैं गजु है ना उक फटने स्मून से सब कुछ देख रही है तो यह हफ्ते तो बहुत ही आनगाया है, मुरी शानुटी, से कहते है, रूहानी स्कॉन, बहुत अच्छा लगा है, तो काफी टाइबाद मुझे निल्हा है, मुभारगो बहन, क्योंकि सारी क्लेक्टिविटी साथ ही चलती है, और अपका सयोग है, इसमें कोई शक नहीं है, बस इस कलेक्टिव का आभास करते रहना चाहिए लगातार, बले ही हम बेठे या ना बेठे, बले ही वो जून सेशन हो या ना हो, बले ही रात की दस बजे हो या ना बजे हो, आपनी शांती वी अपनी शांती हुझ आप समझ रहे हुझ अप समझे हुझ विल्कु समंझ मैं बलाएगी, भी लोगु मिल्गी सी। मुझे का नहीं चाहिआ लगई कर देशना है, ही किया लिया है जैसे कि आप ध्यान में बटाया जो भी कुछ भो रहा है इसे हम साक्षी भाव से देखें और अपनी कहन का पुप्राथ करें बस आपने श्री महादेब का सीरियल जरूर देखा होगा पिछले दिनों चला तो उनकी एक स्टेटस श्री महादेब का एक चीज रहती थी द्रश्टी सब पर है उनकी पर वो निश्करिये तागे साथ साक्षी भाव में बैठे है बतब अटेंशन में सब कुछ है उनके पर वो कोई प्रतिक्रिया नहीं करते है निश्करिये हैं बास यही वाली चीज़ो को हमें अपने अंदर जेनरेट करना है कि हमारा अटेंशन तो कारे करे है पर हम उन चीजों से विचलिक ना हो और अपने कारे से पीछे ना आटे है और साक्षी भाव में लगातार कारे रत नहीं श्री महादेब वाली स्टेट में वैसे ही इस्तिती को अपने अंदर धारन करना चाहिए और वो सबसे बढ़ी हाचीज सरवत्तम होती है oh कि वह जानते महादेब शर्मादेब यह जानते हैं कि जो अगटना करम है वह गटना करम तो गति शील रहेगा पर हम उस गटना करम руки गति शीलता के अंदर हं क्यों गति करें हम साक्षी क्यों ना हो जाए कि अपने आपी सिस्टम को अपने आपी सिस्टम करने लगा है मता चल गाता राइट साइड है कि अपने किसका आ रहा है तर देख रही है कि साप्षिवास को जैसे ही अगले कि नियुकमर का शैशन था कुछ नहीं हो और मैं वहने सिखाने के लिए मैंने शूम आईडी डाले उसके बाद है उसके बाद है उसके मेरा सेंटर हाथ अपने अपने अपने आप आने लगा अगला वहां ने लिए अगली जो आपने बताया यह हुआ क्या जानते हैं माली जापने न्यू कमर्स के लिए कोई सेशन लेना था आपने बताया जैसे अदिया आपका चित जब उन पे गया तो उनके यंद्र की इसधी आपके सिस्टम में आई यानि कि उनके सेंटल हार्ट बंद थे उनके सेंटल हार्ट बंद थे इसलिए उनके सेंटल हार्ट के रिफ्लेक्सिस आपके सेंटल हार्ट में आए और आपको लगा आपका सेंटल हार्ट बंद हो गया यह रिफ्लेक्सिस थे खाली लेकिन जब कारे कराना था तो चुकि आपका Central Heart भोड दिवन था वो तो उनके Reflexus थे फिर कार्य करने के कारण आपके Central Heart से ऌल आगने के लेए क्यूंकि आपका Heart बंद नहीं हुए कि वो उनके बंद Heart का रिफ्लेक्स जाया था आपको हमारे बहुत सारे सहजी ये मिस्टेप करते हैं तुरंत कह देंगे कैच आ गया अरे भई कैच नहीं है रिफ्लेक्सिज है पर्ति बिंबित हो रहे हैं दूसरों के यंत्र हमारे यंत्र पर पर्ति बिंबित होते हैं वो कैच नहीं है लेकिन हम फटाक से एक डिकलेर कर देते हैं हमारा हार्ट बंद हो गया हमारा सिस्त्रार बंद हो गया हमारी विशुद्धी बंद हो गया हम यह बूल जाते हैं कि जिन पर हमारा अटेंशन था उनके रिफ्लेक्सिद आ रहे हैं यह तो यह भी समझना होगा किसी के जहन के अंदर ऐसा है ना कि हम गौर नहीं करते हैं कि हमारा टेंचन है कई बार होता है हमारा टेंचन होता है हम उसे संग्यान में नहीं लेते कि अटेंचन है अब जैसे कि हमारे देश की इतनी दुर्दशा हो रखी है जिसके कारण दुर्दशा होई है उस पे तो हमेशा ही अटेंचन रहता है तो उसके रजाने कैसे कैसे रिफलेक्स आते रहते हैं हम चाहे ना चाहे पर अटेंचन तो ही रहेगा क्योंकि लोगों को तड़पते वोई देख रहे हैं परिशान देख रहे हैं देश की बुरी हालत हो रही है तो जो इसका मुख्य दोशी है उस पे तो अटेंचन रहेगा ना है ना और उसके लिए बद्वाएं भी निकलती रहेंगी बद्वाएं भी खूब निकलती है और जाई रही है और लगी भी रही है परिणाम बाद में आएंगे अभी तो जाई रही है तो कहने का मतलब है आप कितनी कोशिश कर लो attention हटे गा ने attention रहेगा क्योंकि जहां एक trauma हुआ जिस चीज का trauma घटित हो रहा है तो attention automatically trauma पे रहेगा आप चाहो या ना चाहो और reflexes भी आएंगे जो भी सहजी जो भी सहजी मानवता का बचाव करना चाहते हैं या जो मानवों से प्रेम करना चाहते हैं परकरती से प्रेम करते हैं परमात्मा से प्रेम करते हैं ऐसे सादक सादिकाओं का चित ओटोमेटिकली बुराईयों पर रहता ही है ताकि धीरे धीरे वो बुराईया नस्ट हो सके आप कुछ भी कर लो जाएगा आटेंचन वहीं रहे गई वहीं परी जाता भी है और गुड़ता भी है कहीं आपको हाँ और जब ऐसा होता है तो उसके रिफ्लेक्सिस हमारे यंतर पर आते ही आते हैं ये भी कोई ही रोक सकता अब हम इन चीज़ों को जानना चाहते हैं कि आज हमारे अंदर ऐसा हुआ तो क्यों हुआ तो हमको याद रखना पड़ेगा कि हमारा अटेंचन कहा था हम क्या कर रहे थे हमारी चेतना कहा थी हमारा मन कहा था तो इससे हमें आपको इससे पता लग जाएगा हमें कि वास्ताब में हुआ क्या ज्ञान मिलेगा इस चीज से जागरू करहना चाहिए बस अब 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 प्रात्ना वाले मोड से हट गया है जूम पर तो हम सबकी सुविधा के लिए प्रात्ना कराते हैं क्योंकि जूम में बहुत सारे नए लोग आने वाले समय में जुड़ते हैं जब आज का जो वीडियो बनेगा उसे चार-पांच महीने बाद जो नए लोग देखेंगे तो ये प्रात्ना उन लोग के लिए होती है आप लोग के लिए नहीं है ये प्रात्ना क्योंकि वो लोग को सवस्था में नहीं है अभी उन्हें प्रात्ना ही चीज समझे में आएगी प्रात्ना कर लो पहले क्योंकि यही समझा है आज तक लेकिन अब हम लोग जिस थरीके से connected है न हमें कुछ करने और बोलने की आवशकता नहीं है there is no need at all अगर हम connected हैं तो हमारा system automatically कार कर रहा होता है ये तो ये तो सब को एक point पे focus करने के लिए ये बोला जाता है अन्यता बोलने की आवशकता नहीं है अब चुकि ये जूम सेशन है और जूम सेशन में गाइडिड मेडिटेशन घटित होना है तो कुछ ना कुछ बोलना पड़ेगा ताकि सभी चेतना एक platform पे आ जाए अन्यता सादक सादिकाओं की स्थती ऐसी भी आ रही है कि जहां पे कुछ बोलने की आवशकता ही नहीं है automatically system काम कर रहा होता है आज यह दो वीग से मैं सुस्किया दिया और इस वीग तो और भी जादा पूरी तरह ऐसे मिल्कुर्ट ने कहते हूं लुहानी स्कोर्ण और तब आज मिंशांती आने वाले समय में आने वाले समय में जूम सेशन में शब्द बहुत कम हो जाएंगे मौन बोला करेगा आने वाले टाइम में बहुत गिने चुने शब्द रह जाएंगे बस जैसे गाड़ी होती है ना गाड़ी जब खड़ी है उसे स्टार्ट करने के लिए एक बार सेल्फ मारते है और जब एक बार सेल्फ मार दिया तो फिर दुबारा सेल्फ मानने की ज़रूत नहीं होती तो यहां मैं उसको शब्द से रिलेट करूँगा सेल्फ और शब्द एक ही बराबर है एक बार कुछ बोला तो अब ध्यान शुरू हो गया यहनि कि सेल्फ लग गया और ध्यान की गड़ी चल दी आगे को तो आने वाले समय में शब्द बहुत कम होने वाले हैं उर्जा बोलेगी मान बोलेगा आपकी जीवात्मा बोलेगी आपकी चेत्ना बोलेगी आपकी आत्मा बोलेगी शब्द गुम हो जाएंगे हम सब की यात्रा उसी तरफ है आपका म्यूट हो गया है म्यूट आप खोल लीजे, म्यूट हो गई हैं आप तो आने वाले समय का खाका खीच दिया है हमने हमारी हम लोग प्रेजेंट होंगे जूम पे पर मौन में घटित होगा सारा करना करम चंद शब्दों का ही खेल रे जाएगा यह मौन की पहिया बहुत कुछ होगाता है बहुत आनंग आई है यह समने पूरी तरह मैंने मैंसेश किया है पंदरा एक दिन चे तो बहुत अच्छा थे देरे देरे अपडेट और अपग्रेड होती है न चीजे काल के मताबिक है जैसा काल जैसी स्थिती जैसी परिस्थिती वैसा ही ध्याँ अच्छू की सादक सादिका जितने भी जुड़े में हैं वो धीरे धीरे उन्नती की तरफ ही जा रहे हैं चंदी लोग हैं जो उन्नती के वीपरीत नीचे की तरफ जा रहे हैं फस गए हैं अपनी किनी चक्करों में वो नीचे की तरफ जा चुके हैं लेकिन जाय तक तो उन्नती की तरफ जा रहे हैं सहरी जिनका चित संसार में उलज गया तो वो उनकी अदोगती हो गई है शुरूर और जो ईश्वर से जुड़ गए हैं उनकी उधर उगती हो रही है निश्यत रूप से अब जो अदोगती की तरफ जा रहे हैं वो कितनी कोशिश कर लें इस्थापित नहीं हो पाएंगे जब तक बिल्कुछ जमीन तक नहीं पहुंच जाएंगे अब जैसे कि एक बिल्डिंग से आपने एक पत्थर को नीचे गिराया तो पत्थर हवा में रुखता नहीं है वो नीचे जाते जाते बेल जमीन से जा के टकराता है तब ही रुखता है वो फिर चाहे कोई उस पत्थर को बाद में दुबारा उठा कर उपर भजा दे वो एक अलग बात है लेकिन जब नीचे जा रहा होता है तो आज़ी रुकता नहीं है लेकिन जो उपर की दर्ब जा रहा होता है वो थोड़ा रुक रुक के चलता है ये सुभावी गटना क्रम है ये लेकिन नीचे वाले जाने वाले के लिए रोख कहीं नहीं होती है अटक तक ही नहीं हो, सीधा नीचे धर्ती पे जाके ही गिर देगा पत्थर, इसी प्रकार से इस यात्रा पर चलने वाले यहीं संसार की किसी चीज से चिपक गए, तो वो बिलकुल बॉटम लाइन तक ही पहुचेंगे, निश्चित रूप से बीच में रुक नहीं सकते, कितन इसलिए प्रारंबिक काल से ही अपनी इस्थती को इस परकार से बना के चलना चाहिए, कि गिरने की विनौबत ना आए, उसका सर्वत्तम उपाय है, डिटेश्मेंट, संसार से इलेटेट चीजों से धीरे धीरे डिटेश होते चलिए, अब देखिए एक बहुत ही पूरत एक्जामपल है इस चीज़ का, एक मिनिट